नमस्कार किसान भाइयों, smart farmer of agriculture YouTube channel पर आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम आपको सोयाबीन के अच्छे उत्पादन और इल्लियों के प्रकोप से सोयाबीन को बचाने के लिए कुछ रासायनिक दवाइयों की और माइक्रो न्यूट्रिशन की जानकारी उपलब्ध कराएंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट करें और यदि आप channel पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और हाँ किसान भाइयों, वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि और भी किसान भाइयों को जानकारी मिल सके। किसान भाइयों, आज जो हम डोज बताने जा रहे हैं वह है upl कंपनी का, जिसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड फॉस्फोरस लिमिटेड। यह एक मल्टीनेशनल अर्थात बहुराष्ट्रीय कंपनी है जो कृषि रसायन, औद्योगिक रसायन, रासायनिक मध्यवर्ती और विशेष रसायनों का निर्माण और विपणन करती है और साथ ही फसल सुरक्षा समाधान भी प्रदान करती है। इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। इसकी स्थापना 29 मई उन्नीस सौ तिरसठ लगभग 52 ईयर पहले हुई थी। upl कंपनी का ज़्यादा जानकारी पाने के लिए आप गूगल पर जाके सर्च कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि upl कंपनी के प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन की, जो कि सोयाबीन की फसल का कीट है जो उसके अच्छे उत्पादन और रोगों को रोकता है। तो किसान भाइयों, उसमें आपको तीन प्रोडक्ट लेने हैं। फर्स्ट है upl का avancer glow fungicide, दूसरा है upl का atabron insecticide और तीसरा है upl का macarena tonic. तो किसान भाइयों, अब हम तीनों की जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि इनको कैसे प्रयोग करना है, इनका कार्य करने का तरीका क्या होता है और साथ ही इसकी क्या मात्रा आपको रखनी है। तो आप हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें। किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करते हैं upl के एवांसर Fungicide की। इसका केमिकल कंपोजिशन अर्थात technical name होता है azoxystrobin 8.3% प्लस mancozeb 66.7% और डब्ल्यूजी फॉर्म होता है। किसान भाइयों, जो इसका डोज है वो आपको 45 ग्राम प्रति पंप या फिर आपको 450 ग्राम प्रति एकड़ रखना है। किसान भाइयों, प्रयोग करने की जो विधि है इसको आप पर्ण स्प्रे करना है, यानी आपको इसको स्प्रे करवाना है। यह मुख्य रूप से किसान भाइयों जो पाउडरी मिल्ड्यू, डाउनी मिल्ड्यू और एंथ्रोनक्स आदि जो फंगस रहती हैं उनको कंट्रोल करता है। आप इसे अधिकतम कीटनाशकों के साथ मिला सकते हैं और स्प्रे कर सकते हैं। आप इसे सोयाबीन के साथ साथ सब्जी वर्गीय फसलों, बागवानी फसलों जैसे मिर्च, अंगूर आदि पर भी स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं upl के atabron insecticide की। इसका जो technical name होता है किसान भाई वो होता है क्लोरीफ्लूरोन, मतलब जो क्लोरीफ्लूरोजोन और 5.4% ec होता है। किसान भाई जो इसकी कार्यविधि है यानी इसका कार्य करने का तरीका कैसे होता है कि ये जो इल्लियाँ होती है उनके अंडे, लार्वा, प्यूपा और वयस्क अवस्था को भी कंट्रोल करता है और यह सभी तरह के जैसे इल्लियों को कंट्रोल करता है। और जो कैटरपिली, कैटरपिलर जो इल्ली होती हैं का तो यह दुश्मन है कि यह जो कैटरपिलर इल्ली है उसको ये आसानी से कंट्रोल करता है और उसे लंबे समय तक यानी लगभग थर्टी डेज तक यह कंट्रोल करता है। यह कैटरपिलर की जो सभी अवस्थाओं को समाप्त कर देता है, जैसे कि लार्वा अवस्था से जो प्यूपा अवस्था तक पहुंचने पर इल्ली आप मतलब जो चार दिन में अपनी चमड़ी बदलती हैं और यह जो क्रिया उसके विकास के लिए बहुत ही आवश्यक होती है। तो किसान भाइयों जो atabron होता है वह इल्ली की जो चमड़ी बनाने की जो क्रिया होती है उसको नष्ट करता है और इसे खाने के बाद यानी इसको जब इल्ली चबाती हैं तो इल्ली नई चमड़ी बनाती हैं और जब वो नई चमड़ी बनाती हैं तो वह मर जाती हैं। जो किसान भाइयों जो atabron है यह क्या है कि जो इसका जो टाइम पीरियड रहता है वो तीस दिन तक रहता है। यह जो पौधे में घुल जाता है यानी ये पौधे में पूरी तरह फैल जाता है और इसका तीस दिन तक असर रहता है, यानी तीस दिन तक जो भी इल्लियाँ मतलब आपके पौधे को खाएगी तो वह इल्लियाँ मर जाएगी। atabron इल्लियों के प्रजनन क्षमता पर भी असर करता है जिससे इल्लियों के 80 परसेंट अंडे नष्ट हो जाते हैं। किसान भाइयों इस प्रकार मतलब जो atabron है वो इल्ली की आने वाली पीढ़ी तक को भी कंट्रोल कर लेता है। इस प्रकार यह 30 से 40 दिनों तक फसल को सुरक्षा प्रदान करता है। atabron का किसान भाइयों जो डोज होता है वो आपको 800 ml प्रति एकड़ या फिर आपको 800 ml 150 से 200 लीटर वाटर में मिला के यूज़ करना है। यानी किसान भाइयों आपको लगभग चार बीघा में 800 ml atabron use करना है। अब किसान भाइयों हम जो बात करने वाले हैं वह है atabron की खासियत की। तो जो atabron होता है वो पत्तियों पर अच्छे से फैल जाता है और यदि छिड़काव के दो घंटे बाद यदि बारिश भी हो जाए तो भी यह नहीं घुलता है। आप इसे सोयाबीन, कपास, सब्जियां, बागवानी जैसे पत्ता गोभी, अंगूर आदि पर भी स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों तीसरे नंबर पर हम बात करते हैं upl का macarena tonic की। यह समुद्री घास से बना हुआ एक ऑर्गेनिक tonic है।
यह फसलों को अच्छी गुणवत्ता और उत्पादन, फूलों और फलों की संख्या को बढ़ाता है। यह जो मैक यानी जो मेटाबॉलिकली एक्टिव कंपाउंड पर जो आधारित है और यह पौधों की जो आंतरिक क्रियाओं को उत्प्रेरक करता है। पौधे के तनाव को यह कम करके प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को बढ़ाता है। पौधे की अजैविक तनाव से लड़ने में शक्ति प्रदान करता है और जड़ों द्वारा पोषक तत्वों को अवशोषित करने की प्रक्रिया को बढ़ाता है। फल फूलों को बढ़ाकर उत्पादन में वृद्धि करता है। किसान भाइयों, जो इसका डोज रहता है वो आपको 250 से 300 ml प्रति एकड़ यानी आपको 250 से 300 ml प्रति चार बीघा रखना है। और किसान भाइयों, इसको आप 30 ml प्रति 15 लीटर पंप में यूज़ कर सकते हैं और आप मतलब इसको आपको 2 ml प्रति लीटर वाटर में यूज़ करना है। किसान भाइयों, इसे आप सोयाबीन के साथ चने, सब्जियों, तिलहन की फसलों, लगभग सभी फसलों में स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह थी सोयाबीन के बेस्ट किट की जानकारी। आप इसे स्प्रे करें और इसका रिजल्ट आपको 100% अच्छा मिलेगा। किसान भाइयों, ये नहीं, यह जानकारी यदि आपको समझ में आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और किसान भाइयों, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों को यह जानकारी पहुंचाने के लिए इसे शेयर करें। और यदि आप channel पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहे। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं किसान भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.